ये गैस मैं सिवम कुस्वाहा स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल क्विक गार्डिनिंग में दस्तो अगर आप इस समर सीजन में कुछ ऐसे प्लांट को ग्रो करना चाहते हैं जो की धेश सारे उनमें फ्लावरिंग हो साते सात उनकी केयर बहुत ही कम करना पड़े तो इस वीडियो में आप end तक बने रहे methods इस वीडियो में दोस्तो कुछ ऐसे प्लांट मैं आपके सास्थ सेयर करूँगा जिनकी केयर बहुत ही कम करनी पड़ती है और इसमें जो flower होते हैं काफी धे सारे खिलते हैं और ये सभी plant दोस्तों आपको सितंबर तक धे सारे flower देते रहेंगे तो दोस्तों सबसे पहले plant जो मैं आपके साथ share करूँगा वो है जीनिया का plant जी दोस्तों जीनिया का plant summer season में काफी अच्छी तरीके से blooming करता है और इसके जो flower होते हैं दिखने में काफी खुप तूरोस होते हैं जीनिया के plant की दोस्तों कई सारे varieties आती हैं इसमें आपको single petal, double petal, दोनों तरह के varieties आपको market में देखने को मिल जाएंगे इनके flower दोस्तों आपको market में कई color में देखने को मिल जाएंगे जैसे की red, pink, white, yellow और भी कई सारे colors में इनके flower आते हैं दोस्तों इनकी care करना बहुत ही आसान है बस आप इसमें समय समय पे watering करते रहें और अगर आप इसमें fertilizer देना चाते हैं तो इसमें आप सड़ी हुई गोबर की खाद दे सकते हैं सड़ी हुई गोबर की खाद इसके growth के लिए काफी बेश्ट माना जाता है अगले नमबर पे दोस्तों जो plant में आपके साथ share करूँगा वो है विंका विंका को दोस्तों सादा बाहर भी कहते हैं और ये एक summer season का काफी बेहतरीन flowering plant में से एक माना जाता है क्योंकि दोस्तों इसके flower आपको कई सारे colors देखने को मिलेंगे जिसकी white, pink, yellow, red और भी बहुत सारे color में इसके flower अविलवल होते हैं दोस्तों अगर आप इस summer season में कोई ऐसा plant ग्रो करना चाते हैं जिनमें धे सारे flowers होती हो, धे सारे उनमें flooring होती हो तो आप इस plant को अपने garden में grow कर सकते हैं अगले number पे दोस्तों जो plant में आपके सारे कर रहा हूँ वो तो एक flooring plant नहीं है लेकिन फिर भी आप चाहे तो इसे अपने garden में grow कर सकते हैं दोस्तों इस plant का नाम कोचिया है और इस plant की सबसे खास बात ये है कि ये पूरे summer इसके जो plant होते हैं वो green होते हैं अगर आप अपने garden में थोड़ी सी हर्याली चाहते हैं तो आप इसके 2-3 plant लगा सकते हैं आप देख सकते हैं कि ये सारे plant पूरे नीचे से लिके ऊपर तक green है और दिखने में काफी प्यारा लग रहा है तो आप चाहे तो इस plant को अपने garden में ग्रोव कर सकते हैं इसकी भी care आपको बहुत ज़्यादा नहीं करनी है सिंपली इसे आप एक अच्छी potting soil में ग्रोव कीजिए और समय समय पर आप इसमें गुबर की खाद अपलाई कर सकते हैं बात जब समर flowers की हो रही हो और उसमें बोगिनविलिया प्लांट का नाम ना आए ऐसा कैसे हो सकता है दोस्तो बोगिनविलिया एक बहतरीन फ्लावर प्लांट है जो की आपको पूरे साल फ्लावर देता रहता है आप चाहे तो इसे समर सीजन में अपने गार्डन में ग्रोव कर सकते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं ये मेरा बोगिनविलिया का प्लांट है और इस समय इस प्लांट में कितने ढ़े सारे फ्लावर लेवे हैं इसके flower दोस्तों कई color में आपको nursery में देखने को मिल जाएंगे जैसे कि white, pink, purple, yellow और भी कई सारे colors में इसके flower आते हैं और जो की काफी अच्छी तरीके से florid भी करते हैं तो दोस्तों मैं आपको suggest करूँगा कि इस summer season में आप बोगनविलिया के plant को जरूर अपने garden में grow कीजिए अगर आप इसे अपने garden में grow करते हैं तो आपके garden में पूरे साल flower की कमी नहीं होने वाली है और अगर आप इसके care का वीडियो देखना चाते हैं तो दोस्तों मेरे चैनल पे इसके care का वीडियो एविलेबल है आप जाके उस वीडियो को चेकाउट कर सकते हैं तो दोस्तों अगले नमबर पे जिस plant को मैं आपके साथ share करूँगा वो है mint का यानि की पूदीना दोस्तों गर्मियो के सीजन में अगर आप पूदीने को अपने garden में grow करना चाते हैं तो आप easily इसे grow कर सकते हैं दोस्तों गर्मियो के सीजन में लू काफी तेजी से चलती है और अगर हम पूदीने की चटनी का सेवन करें तो हमें लू नहीं लगेगा इसलिए इस plant को मैंने इस वीडियो में रखा है ताकि आप इसके benefits के बारे में जान सकें पुदीने के दोस्तों क्या क्या benefits हैं और हम इसे easily अपने garden में कैसे grow कर सकते हैं cutting से इसके उपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊँगा जो की जल्द ही आपको मेरे यूटूब चैनल पे देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों आप उदीने को भी अपने garden में जरूर से add किजिए ये आपके सिहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदमंद है तो दोस्तों इस वीडियो का ये last flooring plant है और इसका नाम है कास्मोज दोस्तों अगर आप कास्मोज को भी तक अपने garden में गुरू नहीं किये हैं तो जल्दी से जाएए आपको नरसरी पे इसके छोटी छोटे प्लांट देखने को मिल जाएंगे उसे वाई किजिए और अपने garden में इसे ग्रो किजिए कास्मोज का फ्लावर दोस्तों सितंबर तक इनमें धे सारे flooring होती रहती है उमीद करता हूँ दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने जो भी प्लांट आपके साथ सेयर किये हैं उसे आप अपने garden में जरूर से ग्रो करेंगे और अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर किजिएगा अपने family member और दोस्तों के साथ इसे सेयर करना बिल्कुल भी न भूलें ताकि वो भी इसी तरह के बहतरीन content का लाव उठा पाएं साथी साथ channel को subscribe किजिए ऐसे ही बहतरीन content देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपको किसी नए वीडियो में नए topic के साथ तब तक के लिए good bye, take care, happy gardening